Good morning students, polar equation of conic के इस फिफ्थ वीडियो में आज हम polar equation of conic से संबंधित कुछ क्वेश्चंस को हल करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, if P S P dash and Q S Q dash are two perpendicular focal chord of a conic, prove that one upon P S into S P dash plus Q S into S Q dash is constant. तो अब हमें क्या दिया हुआ है कि अगर हमारे पास में एक conic है, ये ये हमारे पास में conic है, इस conic पर दो फोकल कॉर्ड है हमारे पास में, पी एस और पी एस और पी डैश, ये हमारे पास में एक फोकल कॉर्ड हो गई। दूसरी फोकल कॉर्ड हमारे पास में है क्यू एस और क्यू डैश। तो ये जब हमारे पास में ये दोनों फोकल कॉर्ड है तो और ये दोनों परपेंडिकुलर है, तो ये वाला जो एंगल है हमारे पास में, ये हमारे पास में 90 डिग्री है, ये एंगल हमारा 90 डिग्री है। तो हमें क्या सिद्ध करना है कि ये जो P और S हमारे पास में लम सॉरी तो हमें क्या सिद्ध करना है, one upon P S into S P dash plus Q S into S Q dash equal to constant आएगा। तो इसके लिए हम conic की इक्वेशन लिखेंगे सबसे पहले। तो माना कि polar equation of conic है जो हमने पिछली वीडियो में पढ़ी थी, L upon R equal to one plus E cos theta. अब यहाँ पर माना कि एस हमारा क्या है, शांकव की नाभि है, ये क्या है, नाभि, इसको लिख लेते हैं। माना कि एस conic की नाभि या फोकस है, ठीक है, and P S P dash and Q S Q dash are two perpendicular focal chord है। फोकल कॉर्ड आप जानते हैं, पिछली वीडियो में अपने पढ़, पिछली वीडियो में भी और आपने ट्वेल्थ में भी पढ़ा हुआ है कि कोई भी conic को जब वो नाभि से गुजरती हुई कोई रेखा पूरे कोने को कवर करती है तो वो उसकी फोकल कॉर्ड कहलाती है। तो यहाँ पर पी एस पी डैश और क्यू एस क्यू डैश आपस में लंबवत दो फोकल कॉर्ड हमको दी हुई है, और S X and S X is initial line.
ये हमारी प्रारंभिक रेखा है, ये वाली, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो हमारे कोऑर्डिनेट्स हैं, तो ये कोऑर्डिनेट पी कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, S P comma alpha. Distance, ये ये डिस्टेंस हमारी हो गई, तो ये हो गया एस पी कॉमा एंगल कितना है इनिशियल लाइन से, अल्फा। इसी तरह से पी पी डैश की जो हमारा कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, एस पी डैश, एक तो जो डिस्टेंस हो गई, ये तो हमारा हो गया एस पी डैश कॉमा, अब इसका एंगल कितना है, ये पूरा प्लस ये, तो ये पूरा कितना हो गया पाई प्लस अल्फा, तो यहाँ पर ये आएगा pi plus alpha, pi plus alpha. इसी तरह से क्यू है, तो क्यू का हमारे पास में क्या लेंथ है, ये हो गया S Q comma pi by two. S Q कितना हो गया, ये यहाँ से लेके और यहाँ तक का हमें निकालना है, तो ये pi by two plus alpha. तो हमारे पास में क्यू का है S Q comma pi by two plus alpha. इसी तरह से क्यू डैश के हमारे कोऑर्डिनेट्स क्या हुए, एस क्यू डैश, यहाँ पर ये हुए S Q dash comma three pi by two plus alpha. ये एस और ये हमारा है क्यू डैश, तो यहाँ से लेके यहाँ तक का पूरा हम देखेंगे तो ये three pi by two plus alpha हुआ, ठीक है। तो ये सारे के सारे जितने भी पॉइंट्स हैं, ये सारे पॉइंट्स हमारे शांकव पे स्थित है, तो तथा ये सभी बिंदु शांकव वन पर स्थित है। अब वन पर स्थित है तो सेटिस्फाई भी होंगे ये, तो सेटिस्फाई करने के लिए हम इनके कोऑर्डिनेट्स को इसमें रख देते हैं। तो L upon S P equal to one plus E cos alpha, theta की जगह हम अल्फा रख देते हैं। फिर L upon S P dash equal to one plus E cos of pi plus alpha. ये हमारी इक्वेशन नंबर सेकंड हो गई। ये हमारी, इसको हम सिंप्लीफाई कर दें तो L upon S P dash equal to one minus E cos alpha pi, cos pi plus alpha is equal to minus of cos alpha. तो ये हमारी हो गई थर्ड। इसके बाद में फोर्थ क्या है, L upon S Q equal to one plus E cos pi by two plus alpha, और इसको सिंप्लीफाई करें, S Q equal to one minus E sine alpha. ये आपको पता है कि cos pi by two plus alpha equal to होता है साइन अल्फा, तो ये हमारे पास में हुआ साइन अल्फा। ये हमारी इक्वेशन नंबर हो गई फोर्थ। इसके बाद में L upon S Q dash के हम निकालें, ये भी पॉइंट सेटिस्फाई करता है, तो one plus E cos of three pi by two plus alpha.
और इसको सिंप्लीफाई करें तो L upon S Q dash equal to one plus E sine alpha. ये हमारी हो गई फिफ्थ नंबर की। तो इस अब हमको जो प्रश्न है उसके अनुसार हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए L upon S P plus sorry into पहली दो इक्वेशंस को तो हम गुणा करेंगे और दूसरी दो इक्वेशंस को फिर उसके साथ गुणा करके हम जोड़ेंगे। तो हमारे पास में ये हमारे पास में एल अपॉन एस पी ये वाली इक्वेशन, फिर ये वाली, और फिर इसको L upon S P dash, इसको गुणा कर देते हैं हम, into L upon S P dash plus फिर इस वाली इक्वेशन को किया हमने L upon S Q into L upon S Q dash, ये हमको चाहिए इसलिए हमने इसको मल्टीप्लाई किया। तो ये हमारे पास में आएगा which is equal to one plus E cos alpha one minus E cos alpha plus one minus E sine alpha into one plus E sine alpha. ठीक है, अब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, that implies L सब में से कॉमन ले लेते हैं, तो ये हो गया S P into S P dash, तो एस पी इंटू सॉरी इसको हम पी एस से लिख देते हैं, एस पी को हम पी एस भी लिख सकते हैं। तो ये हो गया जैसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है P S into S P dash plus one upon Q S into S Q dash equal to, ये एल को हम इधर नीचे ले आए तो one upon L one minus E square cos square alpha plus one minus E square sine square alpha. और सिंप्लीफाई करें तो ये आ जाएगा one upon L two minus E square cos square alpha plus sine square alpha, और ये वन हो गया हमारे पास में, तो यहाँ पर कितना आ गया one upon L into two minus E square upon one और one upon P S into S P dash plus one upon Q S into S Q dash equal to हुआ two minus E square upon L. ये हमें प्रूव प्रूव करना था, ये हमारा है कांस्टेंट, तो यही हमें सिद्ध करना था, हेंस प्रूव्ड, ये हमारा आंसर हुआ। तो इस तरह से आपको इसको हल करना है। इसको इक्वेशन नंबर वन मैंने यहाँ पर नहीं लिखा, इसको मैं लिख देती हूँ यहाँ पर, इक्वेशन नंबर वन है ये। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चन करना है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे।
क्वेश्चन सेकंड है, show that the directrix of the conic L upon R equal to one plus E cos theta corresponding to the focus other than the pole is L upon R is equal to one minus E square upon one plus E square into E cos theta. अब इसको हम हिंदी में मैं एक्सप्लेन करना चाहती हूँ आपको। तो ये है, प्रदर्शित करो कि शांकव L upon R equal to one plus E cos theta के ध्रुव के अतिरिक्त नाभि के संगत नियता का समीकरण होगा। ये जो समीकरण है, ये हमारा ये वाला जो समीकरण है, इस वाले समीकरण हमें सिद्ध करना है। तो अब इसका सॉल्यूशन के लिए हम पहले डायग्राम बनाएंगे। हमने ये एक conic का डायग्राम बनाया है, ये हमारा है conic. अब ये conic इलिप्स भी हो सकता है, इसको इस तरह से पूरा कर सकते हैं, या हमारे पास में अब हमने इसकी एक डायरेक्ट्रिक्स बनाई है। यहाँ पर ये एल एस एल डैश हमने कॉर्ड ली है, एस हमारा नाभि है। इसी तरह से जो इसका दूसरा पॉइंट है एस डैश, अगर ये इलिप्स है तो दूसरा पॉइंट इसका ये एस डैश भी नाभि है। तो हमें क्या है करना है कि जो नाभि के अतिरिक्त जो नियता है उसका हमें समीकरण निकालना है। तो मान लेते हैं कि हम इस नियता पर हमने एक पॉइंट पी डैश लिया, ये पॉइंट हमने ये पी डैश लिया यहाँ पर। तो ये जो पी डैश पॉइंट है, इस पी डैश पॉइंट का जो लोकस हम निकालेंगे वही इसका समीकरण होगा। तो इसके लिए अब हम स्टार्ट करते हैं कि दिए गए शांकव का समीकरण क्या है। दिए गए शांकव का समीकरण या polar equation वो हमारे पास में है L upon R equal to one plus E cos theta, ये हमें दिया हुआ है। अब इसको हम इक्वेशन नंबर वन दे देते हैं। अब माना कि लेट पी डैश जो हमारा पॉइंट है उसकी ये हमारी आर है डिस्टेंस और ये हमारा फाई एंगल है, तो इसका क्या हो गया आर कॉमा फाई। इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए, पी डैश के कोऑर्डिनेट्स हो गए आर कॉमा फाई। एंड जो डायरेक्ट्रिक्स है नियता हमारी वो हमारी है जेड डैश और एम एम डैश, तो वो हमारी कौन सी हुई जेड डैश और एम डैश, ये हमारी नियता हो गई। अब इस नियता पर, इस पर कोई बिंदु है पी, ये पी बिंदु इस नियता पर है, ठीक है। Let the point P on directrix, और नियता या नियता पर है, ठीक है।
And S P dash equal to कितना है हमारे पास में, ये एस और ये पी डैश, तो ये एस पी डैश हमारे पास में कितना है R and angle X S P dash. हमेशा एंगल हम इनिशियल लाइन से लेते हैं, तो ये इनिशियल लाइन हमारी है जेड एक्स वाली, एस एक्स, तो यहाँ पर एक्स एस पी डैश ये हमारे पास में हुआ phi. That implies angle P dash S Z dash क्या हुआ हमारे पास में, पाई माइनस फाई। ये देखिए यहाँ पर जब ये फाई हो गया यहाँ से यहाँ तक का, तो ये जो बचा है ये पूरे में से ये पाई माइनस कर दिया तो ये हो गया पाई माइनस फाई। अब triangle P dash Z dash और एस से, अब हम ये वाला जो ट्रायंगल है पी डैश जेड डैश और एस, इस वाले ट्रायंगल को अगर हम देखें तो इस वाले ट्रायंगल से हम हमारे पास में क्या निकल आता है, S P dash S Z dash equal to S P dash into cos of pi minus phi. Cos theta is equal to आपको पता है क्या होता है, उसके अकॉर्डिंग हमने इसको लिखा है। यहाँ पर हमने क्या लगाया है, cos theta is equal to आधार बटा कर्ण। तो यहाँ पर ये देखिए ये कॉस थीटा है हमारे पास में, ये पाई माइनस फाई, और आधार हमारे पास में क्या है, एस एस जेड डैश है, और कर्ण क्या है हमारे पास में, एस पी डैश। तो यहाँ पर ये हो गया, इसको इससे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास में आ जाएगा। और that implies S Z dash equal to कितना हो गया, एस पी डैश की वैल्यू हमने लिख दी आर, और कॉस पाई माइनस फाई तो माइनस ऑफ कॉस फाई, और S Z dash equal to कितना हो गया, Z Z dash minus S Z. ये यहाँ पर देखिए एस जेड डैश, ये एस जेड डैश ये है, ये किसके बराबर हो गया, जेड जेड डैश हो गया, Z Z dash minus S Z. तो ये जो पूरे में से ये माइनस करेंगे तो ये निकल आएगा हमारे पास में। ये देखिए ये जो ये पूरा है, ये पूरा इस पूरे में से ये वाला हमने माइनस कर दिया तो हमारे पास में ये यहाँ से लेकर के, यहाँ से लेकर के और ये वाली वैल्यू हमारी निकल के आ गई। तो ये हो गया S Z dash equal to Z Z dash minus S Z. और हमें ये भी पता है कि चूँकि L S upon L M, ये मैंने पिछले वीडियो में आपको कराया था, that implies L S equal to E L M, that implies L S equal to क्या हो गया, ई एस जेड, क्योंकि एल एम बराबर हमारा होता है एस जेड के। तो इसलिए ये हमारे पास में यहाँ से हम क्या लिखेंगे इसको, S Z dash equal to Twice of A upon E minus L upon E. क्यों? क्योंकि यहाँ पर सी जेड इक्वल टू होता है ए अपॉन ई। ये आप ट्वेल्थ में पढ़ चुके हैं, इन सब चीज़ों को आप उसमें से रिवाइज कर लीजिए। अब हम जानते हैं, now we know that अर्धनाभि लेटर, अर्धनाभि लंब यानी कि सेमी लेटस रेक्टम क्या होता है हमारे पास में, L S equal to small L is equal to क्या होता है, बी स्क्वायर बाई ए, और that implies L equal to A square one minus E square upon A, क्योंकि ये भी आपको पता है कि बी स्क्वायर इक्वल टू होता है A square into one minus E square, that implies A equal to L upon one minus E square, that is S Z dash equal to, यहाँ वैल्यू रख देते हैं हम, twice of L upon one minus E square, कौन से में, इस वाले इक्वेशन में, ये जो हमारे पास में इक्वेशन आई है ये इक्वेशन नंबर ए, इसमें अगर हम ये रख देते हैं तो ये आता है twice of L, twice of A upon E है, तो twice of L upon one minus E square ये upon sorry minus L upon E which is equal to into यहाँ पर एल अपॉन ई था, ये देखिए यहाँ पर ये टू ए अपॉन ई है, तो twice A is equal to this into one upon E यहाँ पर आ जाएगा। और इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंप्लीफाई करेंगे तो ये यहाँ पर एल अपॉन ई बाहर निकाल देते हैं हम इसमें से, तो ये आ गया twice minus one plus E square upon one minus E square, that implies minus R cos theta cos phi sorry minus R cos phi, जो कि हमारे पास में एस जेड का हमने पहले निकाला है, which is equal to L upon E into one plus E square upon one minus E square. अतः बिंदु P dash R comma phi का बिंदु पथ जो कि एक डायरेक्ट्रिक्स है या एक नियता जेड डैश एम डैश बनेगी।
वो होगी, वो होगा जो बिंदु पथ है वो क्या होगा, L upon E one plus E square upon one minus E square minus R cos of theta. That implies L upon R equal to minus one minus E square upon one plus E square, this which is equal to minus of this, minus of this. यहाँ से हमने एल के नीचे आर ले गए और यहाँ पर ये हो गया ई कॉस थीटा, इसको ऊपर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ पर ये हो गया ई कॉस थीटा। यही हमें सिद्ध करना था, तो हैंस प्रूव्ड। तो इस तरह से आपको polar equation of conic की सारी थ्योरम्स पढ़िए, उसको समझिए और जो जो दिया हुआ है उन कंडीशंस को लगाते जाइए तो आपसे सारे सवाल निकल आएंगे। Thank you.